आरोही एक ऐसी लड़की जो जीना चाहती थी, एक उमंग थी उसमें, मगर वक्त ने ढाया ऐसा कहर कि उसकी सभी उमंगें उसके मायके तले ही कुचलती चली गई। वहां आकर जब दमन ने उसका हाथ थाम कर उसे बाहर निकाला और विश्वास दिलाया कि उसे खुले आसमान में उड़ने का सोने का पंख देगा, आरोही खुश थी। उसकी जिंदगी में एक नई उमंग आई थी। वह दुल्हन बनकर हर खुशनसीब लड़की की तरह अपनी खुशनसीबी जीने जा रही थी, मगर वह तो जानती भी नहीं थी कि सोने का पंख देने के बहाने वह उसे लोहे के पिंजरे में लाकर कैद कर रहा था। दमन एक शिकारी बाज की तरह आरोही पर झपटने लगा और जो बची खुची कसर थी वो भाभी मंजरी और सास रंभा निकाल देती थी। और एक दिन इस मासूम चिड़िया ने दम तोड़ दिया। अब वह सपने देखना छोड़ चुकी थी, वह हंसना भूल गई थी, उसका रोना सूख गया था और वो पागल हो गई थी, एकदम पागल। तभी एक नई किरदार ने दस्तक दी, आतिश, जो मंजरी का क्लोज हो चुका चैप्टर था। मगर क्या ये आरोही का नया चैप्टर बनने वाला था? आइए देखते हैं साथ मिलकर। आतिश आरोही को ले जा रहा था कि तभी आरोही की भाभी और सास ने उसका रास्ता रोक लिया। ए दमन, देख तो, तेरी लुगाई हड़प कर ले जा रहा है मेरा मुआ पति। दमन भाग कर आता है और आतिश का हाथ जकड़ता है।
क्यों बे, तुझे जलील करके घर से निकाला जाता है तब भी तू आ जाता है मुंह उठाकर। कोई बेइज्जती वगैरह महसूस नहीं होती क्या तुझे?
<laughs> जैसी बहन वैसा भाई। जब मुझे इसकी करतूतों से कुछ नहीं महसूस हुआ तो तुम किस खेत में खड़े हो साले मियां? रास्ता छोड़ो वरना महिला पुलिस थाने रिपोर्ट करके तुम सबको अंदर करा दूंगा।
आतिश, क्या बकवास कर रहे हो? क्या रिपोर्ट कराओगे तुम? क्या कर दिया हमने ऐसा? इस पगली को एक तो घर में पनाह दी, ऊपर से हम ही पर ये कीचड़ उछालेगी। हाँ माँ, देख तो, भलाई का जमाना ही नहीं है। <laughs> हाँ बेटिया, देख तो, एक तो इस पागल को बहू बनाया, देखभाल करी, सोचा ठीक हो जाएगी, मगर नहीं तो ये तो और खराब होती चली गई। अब इसकी ऐसी हालत में हमारा क्या कसूर? और रही बात इन चोटों की, तो <laughs> आतिश बेटा, सास का तो थोड़ा हक ही होता है अपनी बहू को थोड़ा सा, मतलब ज्यादा नहीं, बस थोड़ा सा मारने का।
बुढ़िया बस, मैं कुछ बोल नहीं रहा था, तुम सब बोलते जा रहे हो। अरे भूल चुके हो क्या कि मेरी हस्ती क्या है? हाँ मंजरी, तेरे भाई की तरह आई एम नॉट बेरोजगार, आई एम ब्लडी साइकियाट्रिस्ट। मेरा दिन रात मेरे मरीजों को देखना ही है। पागलों का डॉक्टर हूं मैं। भूल गए हो क्या तुम सब? और ये बेचारी आरोही पागल नहीं थी, नहीं थी पागल।
आरोही अपना नाम सुनते ही आतिश के कंधे से कसकर लिपट जाती है। डैडी भूख लगी है, खाना। <laughs> डैडी खाना। ये तुम बार बार उस पागल आरोही को क्यों बुला रही हो? मत बुलाओ ना, उसे बुलाओगे तो सब नाराज होंगे। तुम रुचि को बुलाओ, वो अच्छी है, वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है। आतिश आरोही को सहलाकर कसकर गोद में लाता है और उसे सीने में छिपा लेता है।
आतिश की आंख में पानी आ गया था।
देखा तुम लोगों ने क्या हालत कर दी बेचारी की। ये तो बेचारी खुद ही पहचान भूल चुकी है। तुम लोग इसका होना डिजर्व भी नहीं करते हो। मैं ले जा रहा हूं इसे, भाड़ में जाओ तुम सब।
और आतिश आरोही को ले जा रहा था, तभी दमन बीच में जाने लगता है, मगर मंजरी उसका हाथ थाम लेती है। अरे जाने देना भाई, आफत टली। हाँ, उस पागल को ये मेरा पागल पति ही संभालेगा। अपने को क्या, एक इंसान का राशन कम लगेगा। छोड़, वैसे भी मायके के लिए तो ये पहले ही मर चुकी है, अब ससुराल के लिए भी इसे फूंक डालते हैं। हाँ, सब बोलो एक साथ मेरे, स्वाहा।
स्वाहा। <laughs> चलो बला टली। वैसे भी इसका सारा रस तो मैं निचोड़ ही चुका था। अब खाली खोखले शरीर का मैं कुछ कर भी नहीं सकता था। चलो अच्छा किया, कबाड़ी जीजा ने घर से कबाड़ तो ले लिया। <laughs>
रुचि सबकी बात सुनकर रोने लगती है। मंजरी उसके पास आकर उसे चुप कराती है।
दूर हटो मुझसे, गंदे हो आप सब, बैड पीपल। डैडी, मुझे डैडी के पास जाना है।
रुचि भागकर आतिश के पीछे से आवाज लगाती है। रुचि नहीं बेटा, जाने दे, अरे जाने दे इसे भी। अगर बीच में बोला तो ये हरामखोर पुलिसिया भेज देगा। माँ बिना रहेगी कैसे? लौट कर बुद्धू घर को ही आएगी। जब वहां मचाएगी आफत, माँ के पास जाना है, नानी के पास जाना है, तो अपने आप अकल आएगी। हाँ। आतिश एक तरफ आरोही को गोद लिए था, वहीं रुचि को भी गोद में उठाकर उनकी ओर मुड़कर देखता है और अपनी कार में बैठकर चला जाता है। आतिश का घर बहुत बड़ा था। जब सब कुछ था तो मंजरी और आतिश के बीच आखिर हुआ क्या था? आतिश आरोही को अपने कमरे में लिटा देता है।
रुचि बेटा, तुमको आरोही पसंद है ना?
हाँ डैडी।
Yes daddy. आतिश आरोही की नादानी पर उसे सहलाता है और हंसता है।
<laughs> तुम तो आरू हो ना? मैं रुचि से बात कर रहा था बेबी।
ओह, मैं तो आरू हूँ। ओके डैडी, ये रुचि, मैं आरू। आतिश आरोही को इतनी प्यार से डील कर रहा था कि वो सब समझ रही थी।
रुचि बेटा, तो तुम जब तक आरू ठीक नहीं हो जाती, उसकी मम्मा बनकर उसकी देखभाल करोगी ना? पता है तुम बहुत छोटी हो, मगर आरू का दिमाग अब तुमसे भी कम उम्र के बच्चों वाला हो चुका है।
डैडी भूख लगी है।
डोंट वरी डैडी, मैं जानती हूँ मम्मा कैसे बनाती है।
रुचि उठकर किचन में जाती है और अपने नन्हे हाथों से सूप का प्याला भरकर लाकर बेड पर टेबल पर लगाकर आरोही के सामने रखती है और आरोही के सीने पर रुमाल लगाती है।
आलू बेटा सूप पियो और ये लगाए रखना ताकि सूप ना गिरे।
और आरोही स्वाद लेकर मजे से खाने पीने लगी। आतिश को ये देखकर रुचि पर लाड आता है।
रुचि बेटा सो स्वीट, इतना सब आता है तुमको।
हाँ डैडी, मम्मा तो होती नहीं थी तो मैं कार्टून में देखती थी कि जो मम्मा होती है वो ऐसे ही अपने बेबी के साथ करती है। पता है डैडी, इसे कहते हैं पैम्पर करना। मैं आपको भी पैम्पर करूंगी, बैठो चलो।
ओ माय क्यूट लिटिल गर्ल, कितनी समझदार है, और मुझे समझदार बेटी से दूर रख रही थी वो चुड़ैल।
चुड़ैल? कौन? मम्मा? <laughs> हाँ डैडी, कभी कभी तो वो मुझे भी ऐसी ही लगती है। बड़ी आंखें, रेड लिप्स और बिग नेल्स वाली मम्मा, चुड़ैल। <laughs> चलो आप भी।
और रुचि अपने डैडी को आरोही के पास ही बिठा देती है। आरोही उसको देख मुस्कुराती है और अपने स्पून से उसे सूप पिलाती है।
डैडी आप बहुत अच्छे हो, मुझे मारोगे तो नहीं ना?
ये सुनते ही आतिश खड़ा होकर वहां से चला जाता है और अपने कमरे में आकर फूट फूट कर रोता है।
इतनी प्यारी लड़की की ये क्या हालत कर दी तुमने मंजरी? जो मेरी हालत करके तुम गई थी, वही हालत तुमने इसकी भी कर दी। कैसी पत्थर हो तुम मंजरी, कैसी?
मंजरी और आतिश की लव मैरिज हुई थी। दोनों में बहुत प्यार था, मगर मंजरी का मकसद तो बस आतिश के पीछे ऐश करना था। धीरे धीरे मंजरी आतिश की मेहनत की कमाई अपने मायके की अय्याशी के लिए देने लगी और एक दिन,
मंजरी, पिछले महीने तुमने पांच लाख लिए थे और इस महीने फिर से। जान मैं ये नहीं कह रहा कि तुम पैसा नहीं ले सकती, सब तुम्हारा ही तो है, मगर अगर इसी तरह से हम लुटाते रहेंगे तो हमारे पास बचेगा क्या? रुचि अभी कितनी छोटी है और भगवान ना करे कल को मेरे साथ कुछ हो जाए तो कुछ बैकअप तो रहेगा ना हमारे पास। शायद तुम समझ रही हो।
ओह सॉरी बेबी, मुझे पता नहीं था कि थोड़े से पैसों से इतनी बात बढ़ जाएगी। डोंट वरी, मैं ध्यान रखूंगी। आतिश मंजरी को गले लगा लेता है, मगर अब से मंजरी के लिए पैसे निकालना मुश्किल हो गया था। अरे बिटिया, दामाद तो मोटी पार्टी है, कुछ तो कर। अरे माँ, आजकल आतिश को मेरी चालाकियां नजर आने लगी हैं। मुझे लगता है घी का डब्बा उलटना ही पड़ेगा। मंजरी ने आतिश को वो दवाइयां देनी शुरू कर दी थी जो वह अपने मरीजों को देता था, और अब आतिश होश में नहीं होता तो वह उसे चेक साइन करा लेती। धीरे धीरे आतिश का होश अब पहले जैसा नहीं रहा।
मंजरी, आजकल मुझे कुछ याद क्यों नहीं रहता और मुझे थका थका से क्यों महसूस होता है? तुम बताओ ना, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। <laughs>
ओ बेबी, काम का लोड है ना, आओ इधर आओ, मेरे पास आओ, अच्छा लगेगा। और मंजरी आतिश को सीने से लगाकर अपनी जीत पर खुश होती है। उधर रंभा और दमन की अय्याशियां चल रही थी, इधर मंजरी की चालाकियां चल रही थी, मगर हर चीज का एक अंत आता है। उस दिन जब मंजरी आतिश को दवाई वाला खाना देती है तो आतिश उसे ऐसा करते हुए देख लेता है और गुस्से में उसे चांटा लगाता है और खाना बिखर जाता है। आतिश, ये क्या बदतमीजी है?
ओह, तो अब मैं समझा। मैं जो पागलों का इलाज करने वाला डॉक्टर हूँ, मैं खुद कैसे पागल होता जा रहा हूँ। इसके पीछे तो मेरी डियर बीवी जो थी। ये कर क्या रही थी तुम मंजरी? बस मेरी दौलत ही चाहिए थी तुम्हें। ओह समझा।
मंजरी की चोरी पकड़ी गई थी। हाँ, सिर्फ दौलत ही चाहिए थी। मेरे सीने में ऐसा कुछ नहीं है जिसे लोग दिल कहते हैं। वहां सिर्फ नोटों की गड्डियां हैं, वही धड़कती हैं, वही हंसती हैं, वही बोलती हैं। तुम्हारे पास नोट थे तो मैं इधर आ गई।
मंजरी, तुम ये आउट, गेट आउट।
और मंजरी वहां से गई तो रुचि को भी साथ ले गई और दोनों का तलाक हो गया। मंजरी तो आतिश का बहुत सारा पैसा मिला और वो निकल पड़ी नए शिकार पर, जहां वह मिली आरोही के भाई अमीर गौरव से। आरोही सो चुकी थी। आतिश उसके कमरे में जाता है तो देखता है कि रुचि आरोही के पास सो रही थी और उसका हाथ आरोही के सर पर था। शायद वह उसे सहलाते हुए सो गई थी। आतिश रुचि को चूमता है।
मंजरी, तुमने बस मुझे एक चीज अच्छी दी है, मेरी बेटी रुचि।
आतिश आरोही को भी सहलाता हुआ पलटकर जाने लगता है। तभी आरोही पीछे से उसका हाथ थाम लेती है।
डैडी, आपने रुचि बेबी को गुड नाइट किसी दी, मगर आरू बेबी को नहीं दी। मुझे भी चाहिए गुड नाइट किसी, वरना मैं रो दूंगी। Aaru baby will cry. Daddy, kissy.
आतिश शर्मा जाता है और आरोही का माथा चूमता है। आतिश की धड़कनें बढ़ गई थी, दिल मुंह को आ गया था। आज जमाने बाद उसका दिल धड़कना शुरू हुआ था। वह आरोही को सुलाकर चला जाता है। अब से आतिश का पूरा ध्यान आरोही की देखभाल पर था। आरोही की नई फ्रॉक्स, उसके बाल बनाना, उसे खाना खिलाना सब आतिश ने अपने जिम्मे लिया था।
तुम मुझे बहुत अपनी सी लगती हो आरोही। मेरी एक गलती थी जो मैं मंजरी से टकराया और वही गलती ने तुमको भी निगल लिया। मगर मैं गलती ठीक करूंगा, मैं करूंगा तुमको ठीक।
रुचि और आतिश बच्चे की तरह उसकी केयर करती और आरोही भी हमेशा आतिश से ही चिपकी रहती।
जिस तरह तुम हमेशा मेरे साथ ही रहती हो, मुझे अब घर से ही मरीजों का इलाज करना होगा। तुम भी ना आरू।
और आतिश ने घर पर ही अपना ऑफिस बना लिया था। अब मरीज घर आने लगे और सब आतिश के साथ आरोही को देखते तो तरह तरह की बातें भी करने लगे थे। डॉक्टर साहब, पर जवान लड़की हर वक्त घर में आपके साथ रहती है। जब ये ठीक हो जाएगी तब सोचा है इसके लिए पराये मर्द के साथ रहने वाली बात पर समाज जीना हराम कर देगा।
फिलहाल तो वो समाज मुझे आपके अंदर नजर आ रहा है आंटी। नमस्ते आंटी।
आतिश ने कभी परवाह नहीं करी और एक रात आतिश अपने कमरे में सो रहा था। तभी रुचि रोती हुई उसके कमरे में आती है।
डैडी, आरोही गायब है। <laughs> मैंने बहुत ढूंढा मगर वो गायब है।
गायब? मगर कैसे और कहाँ गई होगी? उसे तो रास्ता भी नहीं पता।
आतिश उसे सब जगह ढूंढता है और वो उसे छत का दरवाजा दिखता है। तभी वह रुचि संग वहां जाता है तो उसके होश उड़ जाते हैं और वो देखता है कि आरोही छत के मुंडेर पर खड़ी होकर चल रही थी।
वी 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 वी। अरे डैडी, <laughs> देखो तो कितना मजा आ रहा है। मैंने आज रुचि के कार्टून में देखा था।
आतिश रुचि को घूर कर देखता है।
कितनी बार बोला इसके सामने ऐसा कुछ मत देखना, वरना ये तो हनुमान जी की तरह सोटा लेकर हवा में ही उड़ने का ट्राई करेगी। आरू बेटा आ जाओ, नीचे आ जाओ।
मगर आरोही अचानक खेल खेल में छत से जंप मार देती है। अब आगे देखिए कैसे आतिश आरोही के पागलपन को डील करेगा। जानने के लिए देखते रहिए मायका एक कैद केवल LOVE CITY पर। Thanks for watching.